महाराश्ट्र के उपमुख्य मंत्री अजीत पवार ने कहा कि अगले 15 दिन के अंदर हमारा नया सांसद होगा पवार ने ये बात महाराश्ट्र के दूले जीले में जन सम्मान यातरा के दौरान एक सभा को संबोधित करते हुए कई अजीत पवार ने कहा कि हम अलपसंख्यक समाज से जुड़े विशय को लेकर केंद्र में जाएंगे साथ ही अजीत पवार ने ये भी कहा कि हम वक्फ बोड के संदर्ब में कोई भी अरचन नहीं आने देंगे पवार ने ये बात ऐसे वक्त में कही जब केंद्र सरकार वक्फ संशोदन विधेयक लेकर आई है महाराश्ट्र के उपमुख्य मंत्री अजीत पवार ने कहा कि अगले 15 दिन के अंदर हमारा नया सांसद होगा पवार ने ये बात महाराश्ट्र के दूले जीले में जन सम्मान यात्रा के दोरान एक सभा को संबोधित करते हुए कई अजीत पवार ने कहा कि हम अलपसंख्यक समाज से जुड़े विशय को लेकर केंद्र में जाएंगे साथ ही अजीत पवार ने ये भी कहा कि हम वक्फ बोड के संदर्ब में कोई भी अर्चन नहीं आने देंगे पवार ने ये बात ऐसे वक्त में कही जब केंद्र सरकार वक्फ संशोधन विधेयक लेकर आई है